भक्ति उप्रतम अश्नामी प्रियतात मना इसलिए है अर्जुन जो भक्त मेरा सरद्धा के साथ प्रेम के साथ प्रेम मैं भक्त कोई पत्ता आरपन करता है तुलसी का पत्ता हो या सबजी हो पत्ते ही हैं पुष्प पत्त्रम पुष्प जलम तोयम जल फल जो स्रद्धा से जो प्रेम से यो में भक्तिया भक्तिया मीज़ भक्ति भाव से शुद्ध भावना से प्रेम भरी भावना से के प्रभू स्विकारो मुझ गरीब का ये भूग स्विकारो तद हम भक्ति उप्रतम उसकी भक्ति को देख कर गे, उसके प्रेम को देख कर गे मैं काता हूँ, मैं काता हूँ खाया है, विदुर का साग ही तो खाया, पत्ती ही तो खाये बिलनी के पास क्या था जंगल में, बेर थे, वो भी चाक-चाक के लाती तो उसकी प्रेम था, भावना थी शुद्ध कि मेरे प्रभु को मीठे बेर लेकर चलूं, और रोज लाती थे तोड़के, कि कभी तो आएंगे, आज नहीं आए तो कोई बाद नहीं, कल आएंगे फिर दूसरे दिन भी लाती थी, नहीं चक के लाती थी, कि ये बेर मीठा है, इस जाड के बेर मीठे है, मुझे लगता नहीं कि प्रतेग बेर को मुझे चकती होगी, जाड के एक बेर को चाक लो तो पता चल जाता है हम कभी अंगूर खरीते हैं, तो पूरे अंगूरों को थोड़ी चाक चाक के देखते हैं, एक को खा के देख लेते हैं, तो पता चल जाता है कि मीठा है, तो भाज दे दे, दो पॉंट दे दे तो बील नी भी जगे जगे ज़ार थे, बन में ज़ा रहती थी, तो जिस ज़ारी के बेर मीठे थे, उनको तो उड़के लाती थी, ये मत समझो, पृते एक बेर को इतनी पगला कोई नहीं होता है, कि पृते एक बेर को आदा खायगा रहाता बगवान के लिए, बिलकुल अ ये बेर मीठे हैं, उनको तोड़के सजा के लाती थी भवान को अरपड करने, भवान ने खाये, भवान तो प्रेम देखते हैं न, प्रेम ही उनके लिए सब कुछ है, प्रेम ही परमिश्वर का रूप है, आपके, आप प्रेम से उनको प्रणाम भी करते हैं, दिन में एक ब पत्रम पुस्पम फलम तोयम योमे भक्त्या प्रयच्छती तद्हम भक्ति उप्रतम अशनामी प्रियतात्मना हे अर्जुन ऐसे प्रिय भक्त का ऐसे प्रेमी का अर्पन किया हुआ मैं अवश्य स्वीकार करता हूं उसके प्रेम को देखती हुए तद्हम भक्ति उप्रतम भक्ति को निहारती हुए कितने भाव से मुझी इसलिए दुरियोधन का भी निमंत्रन आया था दुरियोधन ने राज महलों की 56 व्यंजन तैयार किये थे कृषिन के लिए इन दुरियोधन ने अपनी रॉयल्टी दिखाने के लिए दूतों को बेजा कि जाओ कृषिन को निमंतरन देखे आओ कि आज दुरियोधन के महलों में तुम्हारा भोजन करना दूत गए जूते पहन के चर मर करते हुए कृषिन को जहां भी पाया भगवान को बोला कि आज दुरियोधन ने निमंतरन बेजा है हे बासुदेव कृषिन आना बुलाया है आपको बोल ठीक है देखा जागा देखता हूँ लेकिन थोड़े ही पल के बाद में बिदुर जीवान नंगे पाउँ चले आ रहे है उस बावना को ले करके कि प्रभू आज मुझे गरीब के घराना मैं भी आपको थोड़ा कुछ एक टाइम भोजन करवाँ बगवान गए हूँ हाँ बिदुर तो राज गराने में महलों में धृतराष्ट के दरवार में बहुत उचे ओदे पे थे लिए राज गराने से जो भी कुछ मिलता था वो गरीबों में भाट देते थे वो अपने घर में नहीं लाते थे नाजा ने कैसे कैसे भगवान उनका घर चलाता था कि उनके घर में अच्छी तरह अन जल भी नहीं खाने पी निगलिए तो सबजीत साग था कोई कोई भी साग होगा साग बनाया हुआ था और साग ही अरपन किया सरसों का साग होगा यह पालक आलू बनाये होंगे जो भी था अरपन कर दिया साग था विदुर को साग खायो दुर्योधन को मेवात आगयो साग विदुर घर खायो क्यों? तद हम बक्ति उप्रतम बक्ति प्रेम था विदुर का विदुर के रदे में प्रेम था ऐसा प्रेम प्रभू के साथ आपका उदे होगा उस दिन आप दूसरों को भी ऐसा प्रेम बराब्यवार करने लगेंगे यह रहश है प्रभू के मंदिर में प्रवेश करो वो प्रभू आपकी हिर्दे में है आपका हिर्दे मंदिर है और भगवान ने जैसे पर्थम इस लोग में कहा कि सत्व गुणी भोजन स्रेष्ट है सत्व गुणी भोजन करो भगवान स्री कृष्ण ने अरजुन के बिना पूछे ये प्रारंब किया है अरजुन ने सरदा के लिए तो पूछा था कि शास्त्रों को नकारते हैं उनके बिर्दम सरदा तो होती है तो वो कौन से सरदा होती है कृष्ण क्या हो रजोगुणी होती है सत्व गुणी या तमोगुणी अरजुन ग्यानी मात्मा था अरजुन जानता है कि सतोगुन क्या है, रजोगुन क्या है, तमोगुन क्या है नहीं पूछ रहा है कृष्ण से हम सब के कल्यान के लिए भवा निस्रदा का बिसे बतलाया और तुरंत बोला कि बोलने लगे अरजुन भोजन भी तीन प्रकार का होता है तिर्विधो भवती प्रिया और वो तीन प्रकार के ही मनुश्यों को तीन प्रकार का भोजन पसंद है अपनी अपनी पसंद से सतोगुनी को सतोगुनी भोजन पसंद है रजोगुनी को रजोगुनी भोजन पसंद है तमोगुनी को तमोगुनी भोजन पसंद है क्यों ये तीन व्यक्ती तीन फैकल्टीज में बट गए कोई सतोगोनि बना, कोई तमोगोनी बना, कोई रजोगोनी बना, कैसे? जनम तो एक छोटे से बबल से वातीन होगा लिए निगा डवलपमेंट किया पेरेंट्स ने और सोसाइटी ने तो इनको इनको रंग चड़ गे कलर चड़ गे तमोगून काला रंग रजोगून लाल रंग और सतोगून सफेद रंग तो ये तीनों व्यक्ति और रेड़ी सतोगून, रजोगून, तमोगून में है तो भगवान कहते हैं सतोगूनियों को सतोगूनी बोजनी पसंद है क्योंकि उनकी फाउंडेशन सतोगून से ही हुई है और उन्होंने रिलाइजिशन किया है अपने जीवन में कि सतोगूनी बोजनी सबसे स्रेश्ट है और शास्त्रों में भी बखान हुआ है स्वेम भगवान ने भी गीता में इसी बात को बोला है दूसरे अनेक धर्मों के जिनको धर्म कहते हैं यानि संपरदायों के शास्त्रों में भी यही चीज मिलती है देखने को बुद्ध भगवान के किसी सिष्ट ने कहा कि आप अइंसा का नारा लगाते हैं हमिशा सदे अइंसा की बात करते हैं लेकिन यह साख सब्जी खाते हैं फल फ्रूट काते हैं इनमें भी तो जीव है और मचली है या कोई बक्री है उनमें भी जीव है तो बेद क्या है एक जीव को खराब करो उसके शरीर को खराब करो तो उधर भी करो या इधर भी करो फरक क्या है बेद क्या है तो भगवान बुद्ध ने तो बहुत इस पश्टता से समझाया कि ये मनुष्य का शरीर है, इसको धारन करने के लिए भोजन तो करना पड़ेगा जीवो जीवश जीवनम्त जैसुकदेव गुस्वामी जी परिक्षित महराज को उपदेश करते हुए कहते हैं कि जीव ही जीव का भोजन है जीव ही जीव का भोजन है लेकिन आप देखो कि इन जीवों में, प्राणियों में बहुत से चिडिया ऐसी हैं जो शाका आरी है और बहुत से ऐसी हैं जो मांसा आरी है बहुत से जानवर ऐसे हैं जो बिलकुल शाका आरी है गाए, गोड़ा है, उट है, हाती है, बंदर है खरगोश है इरण है अनेकों और इनके सामने लाख मांच पड़ा हो ताजा से ताजा यह सुंगते भी नहीं दूर से निकल जाते हैं क्यों क्योंकि इनके प्रकर्ती शाकारी है इनने न ये शरीर प्राप्त किया है ये शाकारी प्रकरती का शरीर है अगर एमानसार करेंगे तो ये दूस्षित हो जाएंगे इनके शरीर भी, बुद्धी भी, मन भी और ये नश्ट हो जाएंगे, बिक्षिप्त हो जाएंगे ऐसे ही जानवरों में है सिंग है उसके सामने, उसको रोटी नहीं चाहिए डाल नहीं चाहिए, उसको मांस चाहिए क्यों उसका शरीर जो उसने प्राप्त किया वो ऐसी प्रकरती का प्राप्त किया है और भगवान का ये सबारेंजमेंट है कि जहाँ पर इरनों के जुंड हो तो उनको बैलेंस ही करने के लिए सिंग है, बाग है, चीते है, दूसरे बेड़ी हैं, बोल्फ, कई मांसारी कुत्ते हैं, बिल्ली है ये बैलेंस को सही बनाए रखने के लिए और भगवान ने इनको पैदा किया मनुष्य है, इसको भी जो दात जो है, और आत, ये शाकारी की प्रदान की, इसका शरी शाकारी दिया लेनी इसको बुद्धी सभी प्राणियों में सबसे अधिक भगवान ने बक्सी, तो ये उस बुद्धी का उप्योग करे, ये दुरुप्योग करे, कर सकता है, ये कोई भी जानुर को मार के खा सकता है, पावर है शक्ति है इसके अंदर, और मारने जाने के लिए अब तो दुकानों के उपर सभी प्रकार की जानुवर मिल जाते हैं, साप कंचडे भी मिल जाते खाने के लिए, फिर तुम सुवर खाओ, बिल्ली कुत्ते खाओ, कुछ भी खाओ, सब अवे लेबन है, तो खाता है, उदो हल्दी लगे ने फिटकडी, रंग चोख हो या जाए, ले इन प्रकर्ती के खिलाप है, प्रकर्ती मनुष्य को शाकाहरी गोसित करती है, साइन्टिश्ट ने भी इस बात को, पूरे विश्व के साइन्टिश्ट ने इस बात को गोसित किया है, कि ये मनुष्य शाकाहरी प्राणी है, फिर हमारे श्यास्त्र, चाह कुरान हो या बाइ करते हैं, तो करते हैं, लेनों को माने कौन, कुरान में भी मान्स खाना अलाव नहीं है, लेनों माने कौन, फिर गीता, शास्त्र, आयरुवेद, बुद्ध भगवान, बुद्ध भगवान ने तो मावेर स्वामी, गुरुनानक देव, कोई भी मान्स खाने को अलाव नहीं करत लेकिन लोग मानते नहीं, तो अपनी मन मानी ढंग से जीवन जीते हैं, बद्धोगवान ने कहा कि अचिंत भेदा भेद, ये भी जीव हैं, लिए हमको जीने के लिए कुछ खाना पड़ेगा, इसलिए हम मनुष्यों का जो सलटेट भोजन है, वो बेजिटिरियन है, शाकारी है, अपनी शिश्च को कहा, लिए वो इस शिश्च जो है, दूसरी दिन, जो किसी के दरवाजे पर बिक्षा मांगने गया, तो उसने उसके बॉल में मांस का टुकडा डाल दिया, कटोरे में, तो उसने खाया तो नहीं, लेकर आया बुद्ध वगवान के सामने, और कहा मु मुलियों तो ये भी मिट्टी है, और जो आप साख सब्जी बोल रहे हैं, वो भी मिट्टी है, आकिर तो ये सब मिट्टी है, सब मिट्टी से खड़े होते हैं, बात तो उसने बड़ी पते की बोली, कि मिट्टी से ये गाय बैस बनती हैं, मिट्टी से मनुष्य बनते हैं, मिट्टी से पेड़ पौदे बनते हैं फल प्रूटाते हैं सबजी आती हैं तो यह सब तो मिट्टी है फरक क्या है और मुझे तो इमांस का टुकडा डाला अभी मैं इसको खाऊं या नहीं खाऊं तो बुद्ध भुगा ने कहा कि यह तो बात तेरी ठीक है यह सबी मिट्टी है तो एक कामकर जो जानवर अपने आप ही मर जाए नेचुरल डैथ हो जाए उसका मांस खा ले वो जरूर मिट्टी है डैपिनेट लेएं किसी का भले आदमी किसी का घर क्यों बिगाड़ता है आत्मा को तो तू क्या कोई भी नश्ट नहीं कर सकता लेन यह दूसरों के घरों को क्यों तोड़ता है इनको भी जीने का हाँ है इनको जीने दे और यह तेरा भोजन नहीं है बुद्ध भगवान ने तो इसलिए कहा कि इतनी तो इसके अंदर अकल होगी द्यान मार्ग में है यह कि मरे हुए जानवर को जो पोईजिनिस्ट हो जाता है इसको मैं क्यों खाऊंग जो निच्रल मर गया है उसका तो पोईजिन हो जाता है पूरी बॉड़ी का उसको कोई खाता नहीं तो बुद्ध नहीं सोचा कि ऐसे बोलूँगा तो शाथ यह नहीं खाएगा समझ जाएगा लेकिन बुद्ध भगवान की चले जाने के बाद में और बहुत से जो है बुद्धिष्ट लोग मांसार का सेवन करने लग गए कि बुद्ध ने तो बोला है कि खा सकते हूं मरे हुए मांस को तो यह मरा हुआ है सब जो खा रहे हम चाहे मार मार गारे खा तो मरा ही रहे तो अपने अपने तर्क डूंड लेता है आदमी अपने को उठाने के लिए भी और गिराने के लिए भी कोई भी धर्म मांस खाना अलाव नहीं करता कि मांस मनुश्य का भोजन नहीं है जीसस ने जो रॉम में रॉम की जो बड़ी चर्च है वहाँ बेड़ों की बली देते थे मंदिर के अंदर चर्च के अंदर उन्होंने अपने हातों से वो बेड काटने की जो चुरे थे और तक्ते थे वो सब फैंक दिये भार और बोश शाउट किया कि डॉन्ट डू दिस बिजनिस बिदमाई फादर वो भगवान की साथ ये दंदा मत करो कि ये बली देंगे तो भगवान खुश हो जाएंगे कलकत्ता की काली माता को बली लगती थी अभी गौवर्मेंट ने मना कर दिया तो बंद है लिन्वा धेर लग जाते थे हड्डियों के कि मा को बकरे की बली चाहिए मुर्गे की बली चाहिए काली चाली सामें लाइना आते हैं अंत में माला और फलफूल चड़ाए मांस खून से नहीं चुआए सबकी हम समान मैतारी काहे कोई बकरा को मारी हम सबकी माता हैं हमारे सामने क्यों तुम्हे बकरे और मुर्गे लाला के मारते काटते हो anyway कलकत्ता गॉर्मेंट ने जो है वो बकरा बली बंद कर दी वाँ पर अभी लड़ू बतासे का बहुत लगता है फिर भी मैंने सुना था पुजारी से पूछा तो कहने लगे कि साल में एक बार बकरा कटता है दशरे के दिन एक बकरा वो अभी रख लिया है निसानी बना करके कि कभी आप बकरी खटते थे कोई भी धर्म कोई भी शास्त्र आपको पत ब्रश्ट करता नहीं बलकि सच्चे पत के दर्शन कराते हैं शास्त्र जिस पत से आप परमिश्वर को प्राप्त कर लें वो मार्क दिखलाते हैं मार्स खाना थोड़ी से कलाते हैं या शराब पीना या जुआ खेलना या आवेद इस्त्री बैशाब ब्रती करना नहीं आपको लिफ्ट अप करते हैं शास्त्र उठाते हैं आपको पवितरता प्रदान करते हैं सतोगुणी भोजन को स्रिष्ट खा बगवान ने बगवान ने कहा कि अरजुनी ये तीन प्रकार के मनुष्य होते हैं सतोगुणी चिन्हों ने अपनी शरीर को सतोगुण भोजन खिला से डवलप किया है उनका पूरा शरीर सतोगुण में है फिर उनके विचार बुद्धी भावना शतोगुण में होती है लिए जिन्हों ने अपनी शरीरों को रजुगुण भोजन खिला खिला के डवलप किया है उनके विचार बुद्धी मन रजुगुणी होते हैं और बहुत से लोगों ने जो है तमोगुण से अपनी शरीरों को तमोगुणी भोजन दे दे के तमोगुणी आहार जैसा कि मैंने कहा था पिछले सत्संग में कि पांच दर्वाजों से हम आहार लेते हैं इनमें जीव यानि स्वाद सबसे मुख्य है इसलिए भगवान ने आहार भोजन के लिए बोला आहार अस्त्वपी सर्वश्य तिरिविदो भवती प्रिय हो सत्वगुणी पूर्शों को सत्वगुणी आहार पसंद है प्रिय है माल पूए है खीर है दूद मलाई है सुन्दर सबजियां है ताल है गहूँ चने की रोटी है मक्का बाजरा की रोटी है आम के अचार नीबू के अचार ये पसंद है गन्यकारस है औरेंज जूस है ताजया फ्रेश ग्रेफ्स जूस है सड़ा हुआ नहीं सड़ी हुई शराब नहीं लिकन रजोगोणी को तूसरा वहुँ तो थोड़ा विस्तार से भगवान JOSH नी कहा कि अरजिन फिर प्रश्ण करेगा कि शत्योगोणी आहर कैसा होता है क्या होता है तो बगवाणी ओधर साया है और उसके क्या गुणे उसके करने से क्या लाव है ओभी भगवार ने एक इस स्लोक में ये चीज बोल दी है सात्वे अध्याय के अंदर आठवे इस स्लोक है देखिए है अर्जन सात्विक भोजन मन को बुद्धी को वीरिये को चलाय मान नहीं करता इस्तिर रखता है इसलिए ये इस्तिरा कहा ये इस्तिर मनिश को इस्तिर करने के लिए सेंट्रलाइज करने के लिए होश में लाने के लिए होश में रखने के लिए उप्युक्त है चलाएमान जब आप आईरवेद के संगपर्ग में जाएंगे तो मालूम चलेगा आपको फैक्ट क्या है जैसे कोई आदमी कड़वा तीखा, जादा तीखा, मिर्ची जादा, मसाले जादा या मांस या दूसरी दूसरी चीजें जानौरों को अभक्षन करता है दारू पी लेता है, चरस गाजा पी लेता है, तो मन चलाएमान होता है, निश्चे ही होता है भांग पीने वाले का मन कितना चलाएमान हो जाता है चंचल में ही मने कर्शन पहले ही मन चंचल है, फिर तुम्हें ऐसी ऐसी चीजे खिलाओ इस मन को जो तुम्हें चलाय मान और भी कर दे डारू पी के आदमी कितना चलाय मान हो जाता है राजा बन जाता है अभी उसको रानिया चाहिए पाउँ दबाने के लिए घर का भी ओश बुला देता है पूरी प्रत्वी का समराठा भी छोटे मोटे घर में घुसनी क्या जो रहता है पूरी दारू चड़ा लिए तो यह तमोगुण यहां हार है लोग बकरे का बलड पीते हैं तो उनकी मन कैसे इस्तिर होंगे बुद्धी कैसे इस्तिर होगी कैसे वो सत पत पर उनका रत रुखेगा या आगे बढ़ेगा या चलेगा नहीं वो तो पत ब्रस्त हो जाएंगे क्योंकि उनके विचार दारा बिगडी हुई होगी शुद्ध नहीं हो सकती जो पेट में डालोगे वो ही तो तुरंत विचारों में प्रगट हो जाता है कोई भक्त भगवान के मंदिर में जाकर भगवान का प्रशाद लेता है चाहे वो हाथ पर ही लेता है या बैठ कर खाता है उसकी बुद्धी के विचार और बुद्धी और भावना कुछ अलग नजर आएगी आपको नहीं ब्यक्ति मदिराले में जाता है या कसिनों में जाता है जुआ खेलने या वैश्चाले में या सजे हुए मांसाहार की तरफ लपकता है तो विचारदारा कुछ और होती है ये तो बड़ी सरलसी और अनभावी बाते हैं उनको मांसाहार करने वाले भी शराप पीने वाले भी जानते हैं और शाहार काहारी लोग जे शराप को छूते नहीं वो बी जानते हैं लेकिन प्रीयक किसको क्या है ये गुणों के उपर आधारीते हैं ये नहीं कि रजोगुणी रजोगुण में इस्तिर हो गया है तो रजोगुण को दबा नहीं सकता नहीं हो रजोगुण को तबागे सतवगुण को डवलप कर सकता है इसलिए ये शास्त्रे goin मार्ग दर्शाया गया है तमोगुणी भी सतवगुणी के इस्थर पर जा सकता है एक सदना कसाई भी भगवान के धाम को जा सकता है लिए अभ्यास तो करना पड़ेगा उस कसाई के काम को तो त्यागना पड़ेगा सदना कसाई ने फैंक दिया था सारा मांस दुकान का अपनी दुकान का सारा मांस फैंक दिया था सारे छुरे चा को गटर में डाल दिये थे और उस तो नंगे पाउने कर पड़ा रहती है क्यों क्योंकि उन्हें भगवान को प्राप्त किया बहुत दान को गए हो आयश्ट स्रेणी में उनका सम्मान हुआ तो यह ना सोचे कि जो तमोगुणी है उनका जीवन और अगला जीवन नहीं वह आसे टर्न यूटर्न ले सकते हैं जो साउथ दिशा को जा रही कार यूटर्न ले गई तो किदर जाएगी नौर्थ में जाएगी तो नौर्थ में हिमाला है साउथ नीचे को है ऐसे ही है एगजामपल दिया है तो आप यू-टर ले सकते हैं, इजई तमोगुण में हैं, रजोगुण में हैं, तो यू-टर लेंगे, तो आप सत्रगुण आपको भी प्रभावी हो जांगा, आपके सारा कारीक Ram change हो जांगा. साइन्टिस्ट कहते हैं विज्ञानिक लोग कहते हैं कि तीन मेने कोई मांस आरी ब्यक्ति मांस को त्याग दे और शाकार शुरू कर दे तो तीन मेने में उसका पूरा बोड़ी का सिस्टम, ब्लड और रूप रेखा और विचारदारा सब चेंजों के एकदम सतोगुणी में साकारी में स्थिर हो जाती हैं और वो सुखी और स्वस्ता अनभाव करने लगता है तीन मेने का ब्रत ले कोई बिटती है समाज रस्ता बटक गया है तो यूटर लेना चाहिए कोई जरूरी नहीं कि सारी प्रत्विके जानवर जब तक नश्ट नहीं होंगे तब तक हम रुकेंगे ही नहीं नहीं ये जैसे पेड़ पहुदे वन हमारे लिए जीवन के लिए मनुश्यों के लिए लाब कारी है ऐसे प्रतेग जानवर प्रत्विके उपर जो भी परमात्मा ने क्रेट किया है उनका हमको लाब मिलता है इस बात को वैग्यानिक अभी तक पूरी तरह से नहीं सिद कर प उपियोगी है उतना ही आम भी उपियोगी है जितना सिंग उपियोगी है समाज के लिए उतनी गव भी उपियोगी है जैसे हनी भी मदुमक्खी होती है वेग्यानी कहते हैं मदुमक्खी का होना बहुत जरूरी है हमारी जीवन के लिए हमारी स्वास्त के लिए हमें एलाई रखने के लिए ऐसी प्रतेक जानवर तुलसी का पौदा जैसे वेग्यानी को ने सिद्ध किया कि जिस गर में हेल्दी एक तुल्ची का पोदा होता है वह प्लेग तक प्रिवेशन ही करता और ये सत्प्रूफ हुआ जब सूरत में, गुजिरात में सूरत के अंदर प्लेग फैला था और बीस हजाराद भी मरे थे मैं बंबई में था उस समय